हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत स्वागत है और आज हम बात करेंगे इम्युनिटी के बारे में। इम्युनिटी क्या होती है, हमारी बॉडी ऐसी क्या सिग्नल्स देती है जिससे कि हमें ये पता चल जाए कि हमारी हमारी इम्युनिटी जो है कमज़ोर हो गई है। इसके क्या क्या कारण होते हैं कि हमारी इम्युनिटी कमज़ोर हो रही है, इसको ठीक करने के क्या क्या उपाय हैं। तो चलिए आज विस्तार में इसको हम जानते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस करिएगा जिससे कि मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। तो चलिए जानते हैं इम्युनिटी क्या है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, आजकल कोरोना VIRUS इतनी तेज़ी से फैल रहा है, ऐसे में ज़रूरी है कि आप अपने आप को इससे बचा कर रखें और सावधानी बरतें। किसी भी VIRUS से बचने के लिए ज़रूरी सावधानी के साथ साथ आवश्यक है आपकी इम्युनिटी भी अच्छी हो। क्या आप जानते हैं कि हमारे शरीर को रोगों से लड़ने की शक्ति कहाँ से मिलती है? तो इसका जवाब है इम्युनिटी, जिसे प्रतिरक्षा भी कहा जाता है। इम्युनिटी हमारे शरीर की टॉक्सिन से लड़ने की क्षमता होती है। ये toxins bacteria, virus, fungus, parasites या कोई दूसरे नुकसानदायक पदार्थ हो सकते हैं। अगर हमारी इम्युनिटी मजबूत है तो यह हमें न सिर्फ सर्दी, खांसी, जुकाम से बचाती है, बल्कि hepatitis, lung infection, kidney infection सहित और कई बीमारियों से हमारा बचाव करती है। प्रतिरक्षा दो प्रकार की होती है, इनेट और एडेप्टिव इम्युनिटी। इनेट इम्युनिटी यह व्यक्ति को रोगों के प्रति सुरक्षा देती है, परंतु यह दीर्घकालीन नहीं होती। एडेप्टिव इम्युनिटी यह व्यक्ति को रोगों के प्रति सुरक्षा देती है, साथ ही यह विशिष्ट रोगजनकों के खिलाफ दीर्घकालीन सुरक्षा देती है। अब बात करते हैं इम्युनिटी कम होने के कारण। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ लोग दूसरों की तुलना में ज़्यादा बीमार क्यों होते हैं? इसका उत्तर है शायद उनकी बॉडी में उतनी क्षमता ही नहीं होती कि जर्म्स और VIRUS से लड़ सके। इसका मतलब यह है कि आपकी इम्युनिटी या रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत कम है या उसका IMMUNE जो है SYSTEM कमज़ोर है। इसके कम होने के बहुत से कारण हो सकते हैं, तो उन्हीं कारणों के बारे में चलिए बात करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पर है तनाव यानी स्ट्रेस। लगभग हम सभी ने हमारे जीवन में किसी ना किसी बिंदु पर तनाव जरूर महसूस किया होगा। सिर दर्द, छाती में दर्द, बेचैनी और तनाव महसूस करने से तनाव की पहचान होती है। ये सभी कारक मिलकर हमारे IMMUNE SYSTEM को और कठिन मेहनत करने के लिए मजबूर करते हैं, जिससे हमारा शरीर बीमारियों से लड़ सके। परंतु कभी-कभी हमारा IMMUNE SYSTEM इससे लड़ नहीं पाता और लो इम्युनिटी का कारण बनता है।
दूसरे नंबर पर है व्यायाम ना करना। हमारा IMMUNE SYSTEM हमारे शरीर के लिए और हमारी लाइफ स्टाइल के अनुसार हमेशा फिट हो, यह हर बार ज़रूरी नहीं होता। एक अध्ययन बताता है कि नियमित रूप से एक्सरसाइज करने से न्यूट्रोफिल्स और कार्य करने में सहायता करता है। न्यूट्रोफिल्स वो सेल्स होती हैं जो अवांछित और कभी-कभी खतरनाक सूक्ष्म जीवों को मारने के लिए काम करती है और ये सूक्ष्म जीव स्वास्थ्य को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। इस प्रकार एक्सरसाइज ना करना लो इम्युनिटी का कारण बन सकता है। तीसरे नंबर पर है सही नींद ना लेना। क्या आप जानते हैं कि जब आप सो रहे होते हैं तब भी आपकी ब्लड सेल्स जो INFECTION से लड़ती है वो हर समय भी INFECTION को आपकी बॉडी से दूर रखने के लिए कार्य कर रही होती है। इसलिए कम नींद और थकान भी लो इम्युनिटी का कारण बन सकती हैं। चौथे नंबर पे है अनुचित पोषण। अनुमान यह है कि कम डाइट और व्यायाम की कमी साथ मिलकर हर साल तीन लाख दस हजार और पाँच लाख अस्सी हजार अमेरिकियों की हत्या के लिए जिम्मेदार होती है। इसलिए ज़रूरी है कि संतुलित भोजन करें जिसमें सभी विटामिन्स, खनिज, पोषक तत्व, एंटीऑक्सीडेंट और सभी जरूरी तत्व उपस्थित हों। वहीं फैटी जंक फूड को खाने से बचना चाहिए क्योंकि इसमें पॉली अनसैचुरेटेड फैट्स होते हैं जो IMMUNE SYSTEM को उनके काम करने से रोकते हैं। अब बात करते हैं कि वो कौन-कौन से उपाय हम कर सकते हैं जिसकी हेल्प से हमारी इम्युनिटी बढ़ जाए। तो बात करते हैं इम्युनिटी बढ़ाने के उपाय। इम्युनिटी को बढ़ाने के लिए आप निम्नलिखित डाइट और उपायों को कर सकते हैं जो इस प्रकार हैं। तो सबसे पहले नंबर पर है नियमित रूप से व्यायाम करें। नियमित एक्सरसाइज हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाकर हमारी इम्युनिटी को बढ़ाती है। नंबर दो, विटामिन डी वाले खाद्य पदार्थों का उपभोग करें। विटामिन डी का सेवन स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होता है, खासकर जब हमारे शरीर को COLD और FLU सहित श्वसन संक्रमण के खिलाफ लड़ना हो। तीसरे नंबर पे है ज़्यादा दवाई खाने से बचें। अत्यधिक दवाई का सेवन आपके IMMUNE SYSTEM में बाधा डालता है और आपके लीवर, किडनी और रेस्पिरेटरी SYSTEM को कार्य करने में दिक्कत आती है और गंभीर रूप से प्रभावित कर सकता है। हालाँकि दवाई और एंटीबायोटिक शरीर को बीमारियों से ठीक करने में मदद करते हैं, पर यह शरीर की प्रतिरक्षा में सुधार करने में मदद नहीं करती हैं। चौथी नंबर पर है कॉफ़ी की जगह ग्रीन टी पिए। हालाँकि कॉफ़ी में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, पर यह हमारे शरीर में कैल्शियम के अवशोषण को रोकती है, इसलिए कॉफ़ी के स्थान पर ग्रीन टी पिए। यह आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाती हैं और IMMUNE को बढ़ाने में मदद करती हैं।
पांचवें नंबर पर है धूम्रपान और शराब पीने से बचें। धूम्रपान, तंबाकू और शराब, ये तीनों चीज़ें आपके IMMUNE SYSTEM को ख़राब कर सकती हैं। तो इन सभी चीज़ों का त्याग करना चाहिए और अपने IMMUNE SYSTEM को मजबूत बनाए रखना चाहिए, जिससे कि बाहरी वातावरण से, बाहरी कीटाणुओं से आपके शरीर का बचाव हो सके। विषाक्त खाद्य पदार्थों को ना खाएं। रिफाइंड शुगर और प्रोसेस्ड फूड का बहुत लंबे समय तक और बहुत ज़्यादा सेवन आपके IMMUNE SYSTEM को कमज़ोर बना सकता है, जिसके कारण बीमारियां होने का खतरा बढ़ सकता है और हमारी वाइट ब्लड सेल्स जो बैक्टीरिया को मारती हैं उनकी क्षमता कम हो सकती है। सातवें नंबर पर है स्वच्छता बनाए रखें। ज़्यादातर INFECTION दूषित सतहों को छूने से और फिर उन्हीं को अपने मुंह, आँख, कान पर लगाने से फैलते हैं। इस INFECTION से होने की संभावना को कुछ अच्छी आदतों को अपनाकर दूर किया जा सकता है, जैसे आसपास स्वच्छता बनाए रखें, खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद हाथों को अच्छे से धोएं, दूषित भोजन भोजन ना खाएं, नाखूनों को काट कर रखें इत्यादि। आठवें नंबर पर है पर्याप्त नींद लें। नींद की कमी प्रतिरक्षा प्रणाली को समझौता करने के लिए मजबूर करती है, इसलिए आपको हर दिन पर्याप्त नींद लेनी चाहिए। नौवीं नंबर पर है दिल खोलकर हंसें। खुलकर हंसने से आपकी इम्युनिटी तो बढ़ती ही है, साथ ही साथ आपकी मेंटल HEALTH भी सुधर जाती है। इसलिए जब भी मौका मिले अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ मिलकर खुलकर हंसना चाहिए। दसवीं नंबर पर है प्रतिरक्षा बूस्टिंग फूड का उपभोग करें। अपनी समग्र प्रतिरक्षा में सुधार के लिए तरबूज, गेहूं, दही, पालक, मीठे आलू, BROCCOLI, लहसुन, अदरक, अनार का रस इत्यादि जैसे प्रतिरक्षा बढ़ाने वाले खाद्य पदार्थों का उपभोग करें। तरबूज में ग्लूटाथियोन एंटीऑक्सीडेंट होता है जो प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करने में मदद करता है। प्रतिरक्षा में वृद्धि के लिए गेहूं की जर्म की खपत की जा सकती है। यह एंटीऑक्सीडेंट, बी विटामिन और जस्ता का एक बड़ा स्रोत है। गेहूं की जर्म में प्रोटीन, फाइबर और कुछ स्वस्थ वसा का एक बड़ा संयोजन भी होता है। हमारे शरीर को इम्युनिटी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, तभी यह विभिन्न प्रकार के रोगों और INFECTION से लड़ सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि अपने शरीर का ध्यान रखें, हेल्थी डाइट लें और अपने IMMUNE SYSTEM और इम्युनिटी का ख्याल रखें। तो फ्रेंड्स, आज हम लोगों ने जाना इम्युनिटी क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, इम्युनिटी जब बॉडी में कम हो जाती है तो बॉडी क्या-क्या सिग्नल्स हमें देती है, इम्युनिटी के कम होने के क्या-क्या कारण होते हैं और इम्युनिटी को किस तरह से बढ़ाया जा सकता है। तो आज हमने इम्युनिटी के बारे में विस्तार से बात करी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगती है, काम की लगती है और अभी जैसा कि कोरोना VIRUS चल रहा है, इन्फॉर्मेटिव लगती है इस दौरान, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक करें और फॉरवर्ड ज़रूर करें सभी को और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं। Okay, bye bye, take care.